नमस्कार, city News Channel में आपका स्वागत है। पिछली बार हमने आपको बताया था कि बीजेपी में किस प्रकार अंतर्कलह चालू है, कांग्रेस का जो अंदरूनी झगड़ा है वो बाहर सुरक्षा कवच को लेकर उठ गया। इसके अलावा इस शहर में कई पार्टियां हैं, कांग्रेस के साथ में कई छोटे-छोटे मुद्दे, वो आगे के एपिसोड में आज बात कर रहे हैं वापस पार्टियों की। हमने बात की बीजेपी की, बात की कांग्रेस की, शिवसेना, शिवसेना भी कहीं इन चीजों से छुपी हुई नहीं है। हर प्रकार का किसी न किसी राजनीतिक party में कोई ना कोई दबाव रहा है, कोई ना कोई चीज रही, टिकट कटना, टिकट आना, जैसे अभी वर्षा भोयर की टिकट जो दो सालों से लगातार प्रयास कर रही है महिला आघाड़ी अध्यक्ष पद पर, लेकिन ऐन समय पर उसको एक ब्लैंक फॉर्म देगा। और कई बार होता है माधव जी की कई leader लोग जो होते हैं, जो ज़्यादा बहुत होते हैं, एक्टिव होते हैं, वो को बहुत ओवर कॉन्फिडेंस में रहते हैं कई बार कि भाई मेरा सब हो जाएगा कि सब है, उन्होंने उठाया कोरा फॉर्म लगा दिया और बोप्पा शेट्टी को एक भरा फॉर्म दे दिया। ये कुछ राजनीति मुझे समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों हुआ, यानी फॉर्म जानबूझ के काटा गया या गलती से कटा,
नहीं, राजनीति के अंदर गलतियां बहुत कम होती है और गलतियां <laughs> राजनीति उसी को कहते हैं ना जो हमारे मन में है, हमारे दिमाग में है, राजनीति के दिमाग में होता है, वो कभी बताता नहीं और वो वही कहता है जो उसके दिमाग में है।
चाले ज्यादा रह दी।
मुझे भी इसी बात के लिए कोई शक नहीं है कि इसके पीछे कुछ तो भी राजनीतिक गणित होगा। और शिवसेना अभी फिलहाल महानगर पालिका के election में उतनी तेज नहीं दौड़ रही। उसकी वजह यह भी हो सकती है कि उनके जो तद्दावर जिला प्रमुख है संजय बंड, बंड साहब अभी ग्रामीण में बहुत व्यस्त है और शहर के अंदर अभी जो हमारे मित्र महानगर से है, अभी नया नहीं है सुनील खराटे जी, और सुनील जी को अभी election का वैसा अनुभव नहीं है।
सुनील खराटे,
उन्हें, उन्होंने अभी उनके प्रोग्राम के अंदर ये सब कुछ हुआ है, तो अभी तो बहुत दिल्ली बाकी है। यदि वो खुद चुनाव लड़ते तो ज्यादा मजा आती है।
शिवसेना में यानी स्थानीय leader में अनुभव की कमी है और अरसुल साहब है वो पूरा amravati रह नहीं पाते हैं, शायद इसलिए पूरी सूचनाएं उन तक प्रॉपर पहुंच नहीं पाती।
बहुत बहुत कमी है। और अरसू साहब की एक थोड़ी सी अड़चन भी ऐसी है कि अभी जो पदाधिकारी है वो सब अरसू साहब के हैं।
जी,
शिवसेना के अंदर अलग बात थी इसके पहले, दो चार अलग अलग गट थे, वो बहुत एक्टिवेट होते थे।
यानी वो यहाँ पे पुरानी शिवसेना नई शिवसेना,
हाँ, ये नहीं, पुरानी शिवसेना नई शिवसेना। अनंतराव जब एमपी थे तब अनंतराव की शिवसेना अलग थी, संजय बंड जी की शिवसेना ज्यादा स्ट्रांग थी, एमपी अनंतराव थे। लेकिन राजनीति ज्यादा हावी होने के कारण एक नुकसान भी होता है party के अंदर, अंदरूनी जो स्पर्धा होती है। और महाराष्ट्र के अंदर अभी शिवसेना की जो हालत है उसको देखकर ऐसा लगता था कि स्थानीय शिवसेना कुछ एक्टिव हो जाएंगी, लेकिन साहब मैं बताऊं आपको कि शिवसेना से ज्यादा बीएसपी आगे चल रही है।
प्रचार के अंदर। लेकिन इनका प्रचार बाहरी नहीं है, बहुत अंदरूनी प्रचार चल रहा है बीएसपी का।
इनका अंदरूनी मालूम नहीं पड़ता, कैडर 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 बेसिस है
ध्यान में रखिए, बीएसपी शिवसेना से आगे जाने की संभावना मुझे लग रही है, क्योंकि इनका प्रचार कोई ज्यादा बहुत बड़ा आ, आपको फ्लैक्स नहीं दिखेगा, एड भी नहीं दिखेंगी, नेता नहीं दिखेंगे।
शायद।
एक आध बार हो सकता है कि राज्य के कोई नेता आ जाए, मायावती से leader आने की संभावना कम है क्योंकि विधानसभा नहीं है। फिर भी हो सकता है कि बीएसपी अच्छा गेन कर सकती है।
शिवसेना से ज्यादा।
शिवसेना अभी भी इस द्विधावस्था में है, क्या हम भाजपा से लड़े?
ऐसा यदि आंकड़े वारी देखी जाए तो पिछले बार भी सेना के शायद कुछ ग्यारह बारह बारह तेरह
नुकसान बीएसपी को पिछले बार चंदू जी कांग्रेस ने किया था, इस बार कांग्रेस सो चुकी है। बीएसपी को अब भाजपा से लड़ना है और भाजपा को वोटर बीएसपी को वोट नहीं करता तो बीएसपी का वोटर भी भाजपा को वोट नहीं करने वाला है।
जो वोट पिछले बार कांग्रेस की तरफ बढ़ गया था बीएसपी का, वो वो बीएसपी का कैडर वोट पूरा बीएसपी की तरफ आ जाएगा, यानी नुकसान में कांग्रेस से ही जा रही है
बढ़ेंगे बढ़ेंगे, यस। कांग्रेस कांग्रेस और राष्ट्रवादी जो वोट खाती थी बीएसपी का, वो वोट कट गया है और वो वोट पूरी तरह से आप देखिए, थोड़ा ग्राफ कीजिए कि जो भी बीजेपी ने सीटिंग दिया है उसमें कुछ मोहम्मडियन एरिया, जो अल्पसंख्यक एरिया, वहां का सीटिंग तो नहीं दिया है, लेकिन जो पट्टा पूरी तरह से बीएसपी का है उसके सीटें बढ़ने की इसलिए भी चांस है क्योंकि कांग्रेस से जो leader आते थे,
और बीएसपी की तरफ वापस आ गया। नहीं, लेकिन अभी बात चल रही थी शिवसेना की, बीएसपी का नुकसान शिवसेना को हो रहा है क्या सीधा सीधा? कि बीएसपी का नुकसान तो कांग्रेस आता होता, शिवसेना को नुकसान कहां से आ रहा है?
नहीं नहीं, शिवसेना और शिवसेना को नुकसान इसलिए भी आ रहा है कि शिवसेना और भाजपा दोनों भी party जिन्होंने अभी भी जो टिकट दिया है वो मराठा कार्ड को देखा दी, मराठा कार्ड दोनों भी चला रहे हैं और विभाजन बहुत ताकत से होगा।
अच्छा
मराठा मोर्चा इतने बड़े निकले थे, amravati के अंदर भी निकला है, तो मराठा कार्ड अभी भी पहली जो सीट आई है बीजेपी से वो मराठा कार्ड से आई है और मराठा कार्ड पोटे साहब, देशमुख साहब, ये सब लोगों ने सब लोगों ने चलाया है।
जी, वहां तो बाकी लोगों का जो इग्नोर था वहां पे, वहां का कुछ प्रभाव अलग था, कोई किसी के भरोसे रह गया, किसी के भरोसे रह गया।
जहां मुझे जातिगत टिप्पणियां नहीं करनी है, लेकिन राजनीति सब जातिगत होती है। आप जरा ग्राफिक देखिए, क्योंकि बता भी गया है, अभी बताते हैं कि हमने marathi लोगों को इतना दिया, गुजराती, सिंधी, मारवाड़ी, ऐसा विश्लेषण करते हैं, यानी प्रांतवाद तो मान ही लेते हैं।
हाँ हाँ,
उसके बाद जातिगत राजनीति में भाजपा और शिवसेना के दोनों भी लोगों ने जो वोटिंग दिया है, इनकी leader भी जो है वो मराठा से है और मराठा संस्कृति मानी तो जो ताकतवर है उसके पीछे वो खड़े हो जाते हैं।
मराठा से
तो अभी तो भाजपा और कांग्रेस के संघर्ष में शिवसेना थोड़ी, भाजपा और शिवसेना के संघर्ष में शिवसेना अलग थलग पड़ चुकी है।
पीछे
शिवसेना अपना खुद का वोटर नहीं ढूंढ पा रही है। जो वोटर थे उन्होंने पहले उनको युति करके हरदम के लिए उनको दे दिया है। अब शिवसैनिक जो है कई जगह, इतना ही भी नहीं कि इतना बुरी हालत हो जाएंगी, कई जगह शिवसैनिक जो स्ट्रांग है, जो अभी चुनाव में खड़े हैं, उन्होंने मुझे एक नाम अभी बताना नहीं है, लेकिन बताऊँ, बता दूँ आपको, एक नाम ऐसा है कि ऐसा लग रहा था वो शिवसेना से खड़े रहेंगे, उन्होंने अपक्ष का मार्ग कर लिया। अरे लोग देखिए, जब नैया डूबती है, एक वक्त ऐसा था कि शिवसेना की टिकट नहीं मिलेंगी तो मैं बंडखोरी करूँगा। आज वो जो बंडोखरी करने वाले लोग थे, वो बोलते कि टिकट मत दीजिए, मैं अपक्ष खड़ा हो जाऊँगा। ये चित्र बदलता है।
और भी खड़े होने वाले थे अपक्ष, लेकिन वहाँ समय पे टिकट दे दिए।
तो
शिवसेना के साथ में जो आप बात कर रहे हैं, शिवसेना की बात के अपक्ष की जहाँ भी कर रहे आप नाम नहीं बोले, लेकिन वहाँ लेकिन ऐसा होता है शिवसेना का प्रभाव नहीं, व्यक्तिगत प्रभाव है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
कई बार शिवसेना में आज भी लोग ऐसे व्यक्तिगत लोग हैं, शिवसेना
लेकिन चंदू जी वो इसलिए भी फ़ेमस है कि वो शिवसैनिक थे। यदि शिवसेना का झंडा उनको नहीं मिलता तो वो व्यक्तिगत प्रभावी नहीं रहते थे।
नहीं, शिवसेना के नाम पे खड़े हुए कई लोग आज भी और अपक्ष लड़ रहे हैं।
हाँ वो शिवसेना के नाम से पहली बार जब वो खड़े हुए, बच्चू कडू आपको नाम,
आप पहचान शिवसेना के नाम से ही थी, आज भी खुद को शिवसेना शिवसेना ही, शिवसैनिक ही बोलते हैं खुद को, लेकिन लड़ते अपक्ष शिवसेना के बैनर पे नहीं लड़ते, क्योंकि कहाँ ऐसा कि शिवसेना के नाम पर शिवसेना टिकट दे भी रही तो नहीं लेते।
बहुत बड़ी बात देखिए ना चंदू जी। नहीं नहीं, अब तो देखिए ना, मैंने आपको नाम बता दूँ, बच्चू कडू एक जमाने में शिवसैनिक ही थे। शिवसेना के थे, शिवसैनिक थे, इसलिए उनकी जो आज ताकत दिख रही है, उसके पीछे उनका शिवसैनिक होना एक बहुत बड़ी ताकत थी। आज doctor अनिल बोंडे साहब है, शिवसेना से थे, शिवसेना से थे, इसलिए दुनिया में फ़ेमस हो गए।
अनिल बोंडे साहब है, बारसाकड़े है, परिचय।
यदि उनके जगह वो कांग्रेस में रहते, राष्ट्रवादी में रहते तो इतने फ़ेमस नहीं होते।
लेकिन ऐसा क्यों होता, शिवसेना में जाके आदमी अपना बेस बना लेता, बाद में वो बेस खुद का हो जाता, शिवसेना का नहीं रहता।
अब अब leader बड़े हो गए हैं और वोटर गायब हो गए हैं। लीडरों ने अपनी जो चालबाजी की उसमें शिवसेना फंस गई। शिवसेना ने हवा में चुनकर आने की जो बात हरदम रखी, उसके कारण शिवसैनिक जो था वो वोटर नहीं रहा, केवल शिवसैनिक रहा। अब इन्होंने अपनी शांति से जो राजनीति बनाई है, इसके अंदर वोटर बढ़ा दिए, leader कम कर दिए, और यहाँ पे leader ही है, वोटर गायब हो गए। ये जो संघर्ष है सेना के लिए बहुत भारी टाइम है, इनके लिए बहुत आज मुश्किल का टाइम है। शायद बीएसपी आगे निकल जाएँगी। चंदू जी आज ये हाल रहा तो बीएसपी के लिए कोई फाइट नहीं है, ये मैं बता दूँ आज।
अब इस पे बहुजन समाज के वोट भी है और इनका कैडर वोट भी हर जगह होता है पूरा पूरा इनका एक्चुअल में जो एक उस तबके की जो कंपटीशन होनी चाहिए, कंपटीशन सारे आप गवई साहब का हो गया, आठवले से युति टूट गई है, आरपीआई कहीं दिखती नहीं, इन सब चीजें बीएसपी एक अकेली party है दलित की और बहुजन समाज की पूरी party एक बड़ी ताकत बनके, ठीक है आज भले उनके कम उम्मीदवार खड़े नहीं, कम उम्मीदवार में यदि परसेंटेज देखा जाए, यदि कांग्रेस ने आज करीब जितनी भी सीटें खड़ी उसका परसेंटेज और बीएसपी ने सीटें खड़ी परसेंटेज, यदि वो परसेंटेज के हिसाब से देखा निश्चित बीएसपी आज सबसे प्लस पे रहने वाली लगती party.
बीएसपी के लिए कोई फाइट नहीं है, गवई साहब का party नहीं, ताकत बन सकती है। नहीं, बीएसपी के लिए देखिए साहब, उनको भाजपा से फाइट करनी नहीं है, क्योंकि वहाँ पे भाजपा का कैंडिडेट ही नहीं है। यानी एक बात खत्म हो गई, जिसका आप नंबर एक नंबर दो क्या मीडिया कर रही हो, उनकी फाइट कांग्रेस से है पहले से ही।
कांग्रेस दबी हुई है,
कांग्रेस का कैंडिडेट अच्छा हो तो वो थोड़ा खींच लेंगे, लेकिन उनका बीएसपी का वोटर का कांग्रेस पे भरोसा उड़ गया, उनको पता है कि कांग्रेस नहीं आती।
उनके साथ फाइट किसकी है? किसी की भी नहीं। अभी भी जो लोग बीएसपी के बैनर पे लड़ रहे हैं वो यदि शांति से प्लानिंग के साथ लड़ सकते हैं तो वो अच्छी तरह से बहुत अच्छी तरह से चुनकर भी आ सकते हैं।
कॉम्पीट कर सकते हैं।
लेकिन उसके लिए जो प्लानिंग चाहिए, प्लानिंग, पैसा और पावर,
amravati में amravati में माधव जी, amravati में बीएसपी का leader भी तो ऐसा नहीं जो प्लानिंग कर सके और अभी है
ये बहुत बड़ी बात है कि आज बीएसपी का leader नहीं है, लेकिन पिछले बार भी हमने देखा है कि पिछले बार भी जो चुनकर है,
leader नहीं है, फिर भी वोटर है। सेना के पास में leader बहुत सारे हैं, वोटर नहीं है, इनके पास वोटर है, leader नहीं है।
शिवसेना के पास leader है, कुछ वोटर है, प्लानिंग नहीं है, डिस्टर्ब है उनके नेताजी, इनके भी नेताजी लोकल में डिस्टर्ब हो गए, प्लानिंग नहीं है। भाजपा के पास प्लानिंग है, पावर है और बहुत बड़ी पर्सन्स भी है, यानी बहुत चेहरे भी है उनके पास। ये तीनों भी बातें है। बीएसपी के पास leader ही नहीं है, लेकिन वोटर बहुत बड़ा है और इतना चुप वोटर है, आप दिन भर उनको हलाइए और पूछे किसको वोट देंगे, वो शाम तक नहीं बताएँगे आपको, लेकिन जब वोट आएगा हत्ती पे डाल देंगे वो, और हत्ती पे डालने की संख्या बहुत बड़ी है।
बीएसपी में सबसे टिकट पे जो खड़ा रहता है बीएसपी का, तो उनका जो वर्कर है घर से खुद का टिफिन लेके जाता है, साइकिल पे जाके कैनवासिंग करते आता है, शाम को काम करता है।
लेकिन साहब ये भी बात है कि मैंने इतने दावे के साथ कह दिया कि बीएसपी आगे लीड कर सकती है, लेकिन इनकी वोट जहाँ वोट खरीदी की बात आ जाती है सामने, फिर उस वक्त स्वाभिमान उसका फायदा ले सकता है। वोटों का गणित बदलता है बीएसपी का तो स्वाभिमान बदलेंगी और स्वाभिमान की एंट्री इस पर निर्भर होगी।
देखते हैं समय फिर वापस हो गया। स्वाभिमान किस प्रकार काम करेंगे amravati में, झोली लेके बैठते हैं स्वाभिमान वाले, जो टूट के गिरा झोली में समेट ले रहे हैं। क्या राजनीति रहेंगी और क्या उनका नफा, क्या नुकसान, क्या फायदा, स्वाभिमान से किसको फायदा होगा और किसको नुकसान होगा, क्या स्वाभिमान party कुछ हासिल कर पाएगी या फिर एक ही कैंडिडेट भोंपू बढ़ाएगा फिर आगे बढ़ेगा। अगले एपिसोड में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए citynews chunavidangal.